हेलो एवरीवन, आज का टॉपिक है Biochemical Properties of Carbohydrates. Carbohydrate की बायोकेमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आइडो कंपाउंड। जब भी एल्डोज शर्करा की क्रिया हाइड्रोजन आयोडाइड से करवाई जाती है तो उसमें उपस्थित ऑक्सीजन निकल जाती है और ये आइडो कंपाउंड में परिवर्तित हो जाती है। जैसे ये रिएक्शन दिखाई गई है, ग्लूकोज जब हाइड्रोजन आयोडाइड से क्रिया करेगा तो क्या बनेगा? Iodohexane, C six H thirteen I. Means sugars में आइडो कंपाउंड बनाने की क्षमता होती है और ये कार्बोहाइड्रेट्स की महत्वपूर्ण विशेषता है। सेकंड है एसिटाइलेशन या एस्टर निर्माण। इसे इंग्लिश में कहते हैं एसिटाइलेशन और एस्टर फॉर्मेशन। तो शर्कराएँ एस्टर का निर्माण कर सकती हैं। शर्कराओं में OH ग्रुप उपस्थित होने के कारण ये विभिन्न कार्बनिक या अकार्बनिक अम्लों के क्लोराइड या एनहाइड्राइड से क्रिया करके एस्टर का निर्माण करते हैं, जैसे कि acetic acid, phosphoric acid, sulphuric acid या बेंजोइक एसिड से ये क्रिया करके एस्टर बनाते हैं। थर्ड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है जो एग्जाम में पूछी जाती है वो है ओसाजोन फॉर्मेशन। शुगर्स में क्षमता होती है कि वो एक विशेष प्रकार के अलग-अलग शर्कराएँ अलग-अलग प्रकार के क्रिस्टल्स बनाती हैं और उन्हें एक मिक्सचर में पहचानने के लिए इस रिएक्शन की सहायता ली जाती है, जिन्हें कि ओसाजोन फॉर्मेशन कहा जाता है या ओसाजोन निर्माण कहा जाता है। सभी reducing sugars phenyl hydrazine, phenyl hydrazine के साथ क्रिया करके बॉइलिंग टेम्परेचर पे ओसाजोन बनाते हैं। ग्लूकोज, फ्रक्टोज व मैनोज के ओसाजोन एक प्रकार के होते हैं, जबकि गैलेक्टोज, माल्टोज के जो ओसाजोन है वो अलग-अलग प्रकार के होते हैं। आप ये डायग्राम देख सकते हैं। ग्लूकोज के जो ओसाजोन है वो नीडल शेप या बंडल ऑफ हे, नुकीली घास या सुई के आकार के होंगे, जिन्हें कि ग्लूकोसाजोन कहा जा सक जाता है। माल्टोज के जो क्रिस्टल हैं वो सनफ्लावर शेप होते हैं, जिन्हें माल्टोसाजोन कहा जाता है। और जो लैक्टोज के क्रिस्टल्स हैं वो कॉटन बॉल शेप, रुई के या पाउडर पफ की शेप के होते हैं, जिन्हें लैक्टोसाजोन कहा जाता है। ओसाजोन टेस्ट का प्रयोग यूरिन में विभिन्न प्रकार की शर्कराओं को पहचानने के लिए किया जाता है। यह अभिक्रिया है, जैसे देख डी ग्लूकोज को जब फिनाइल हाइड्रोजन के साथ क्रिया कराई जाएगी तो पहले क्या बनेगा? ग्लूकोज हाइड्रोजोन, जो कि घुलनशील है, और कुछ समय पश्चात वो किसमें बदल जाएगा? बॉइलिंग टेम्परेचर पे ग्लूकोज ओसाजोन, जो कि इनसॉल्युबल हैं। तो ये ग्लूकोज ओसाजोन की स्ट्रक्चर है।
ये एक इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है जो कि प्रैक्टिकल और थ्योरी दोनों में आ, आ सकती है। नेक्स्ट है शर्कराओं का अंत परिवर्तन या इंटर कन्वर्जन ऑफ शुगर्स, इन्हें इनेडियल फॉर्मेशन भी कहते हैं। विभिन्न प्रकार की शर्कराएं आपस में अंत परिवर्तित हो सकती हैं तनुक्षार की उपस्थिति में, जैसे कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज तथा मैनोज तनुक्षार की उपस्थिति में, जैसे कि बेरियम हाइड्रोक्साइड या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की उपस्थिति में ये अंत परिवर्तित हो सकती हैं, क्योंकि तनुक्षार की उपस्थिति में शर्कराएं इनेडियोल बनाती हैं जो कि इन तीनों शर्कराओं में परिवर्तित हो सकता है। इस प्रक्रिया को टोटोमराइजेशन भी कहते हैं। तनुक्षार के प्रभाव से शर्कराओं का अंत परिवर्तन जो आपस में ये बदलेंगे एक दूसरे में, इस अभिक्रिया को नाम दिया गया है Lobry de Bruyn van Engesten reaction. ये बहुत महत्वपूर्ण अभिक्रिया है जो कि एग्जाम में पूछी जाती है। ये एक ऐसी रिएक्शन है जिसपे जिसे कि अलग-अलग प्रकार से पूछा जा सकता है। पहला, शर्कराओं का अंत परिवर्तन के बारे में लिखिए। दूसरा, इनेडियोल निर्माण के बारे में लिखिए। तीसरा, शर्कराओं पर तनुक्षार के प्रभाव के बारे में लिखिए। चौथा, टोटोमराइजेशन के बारे में लिखिए। और पांचवा, Lobry de Bruyn van Engesten reaction के बारे में लिखिए। तो पांच प्रकार के प्रश्न ये एक ही अभिक्रिया पर पूछे जा सकते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण अभिक्रिया है। आप रिएक्शन देख सकते हैं, यहाँ ग्लूकोज की स्ट्रक्चर है, ये डी फ्रक्टोज है, ये डी मेनोज है और ये रिवर्सिबल रिएक्शन है। दोनों तरफ एरो लगा हुआ है, मीन्स आपस में या तो इनेडियोल से ये तीनों शुगर्स बन सकती हैं या तीनों शुगर से ये इनेडियोल बन सकता है। तो ये है शर्कराओं का अंत परिवर्तन। नेक्स्ट हम देखें तो शर्कराओं के अपचयन से शर्करा अल्कोहल का निर्माण, reduction of sugars to form sugar alcohols. जब भी शर्करा का अपचयन होगा तो वो अल्कोहल में परिवर्तित हो जाती है। स्ट्रक्चर में देख सकते हैं ये रिएक्शन में डी ग्लूकोज किसमें चेंज हो रहा है, डी सॉर्बिटॉल में। इसी तरह से हम मैनोज को किसमें दिखा सकते हैं, डी मैनिटॉल में। विभिन्न शर्कराएं अपचायक पदार्थों की उपस्थिति में, जैसे कि सोडियम अमलगम एक अपचायक पदार्थ है, शर्करा अल्कोहल में परिवर्तित हो जाती हैं। नेक्स्ट है शर्कराओं का के ऑक्सीकरण से शर्करा अम्लों का निर्माण। अगर इनका ऑक्सीडेशन होगा तो क्या बनेंगे, शुगर एसिड्स। विभिन्न परिस्थितियों में शर्कराएं ऑक्सीकृत होकर शुगर एसिड्स बनाती हैं, जैसे कि aldonic acid, saccharic acid and uronic acid. Next है शर्कराओं पर अम्ल का प्रभाव।
जब भी Monosaccharides की क्रिया सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल से कराई जाती है तो इनके निर्जलीकरण से तीन अणु जल के निकलते हैं। अतः हेक्सोजेस, ये हेक्सोज दिखा रखा है, हाइड्रोक्सीमिथाइल फरफ्यूरल्स में तथा पेंटोजेस किसमें बदल जाएंगे, राइबोज एक पेंटोज शर्करा है, फरफ्यूरल में परिवर्तित हो जाते हैं। ये जो दोनों फरफ्यूरल डेरिवेटिव्स हैं या जो व्युत्पन्न है, ये फिनोलिक यौगिकों के साथ क्रिया करके रंगीन पदार्थ बनाते हैं और मॉलिश टेस्ट भी इसी रंगीन पदार्थ पर आधारित है। ये, ये भी ओसाजोन की तरह बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। प्रैक्टिकल में हम मॉलिश टेस्ट करते हैं, एक परख नली में पाँच एम एल कार्बोहाइड्रेट सोल्यूशन लेते हैं, उसमें कुछ बूंदें अल्फा नेफ्थॉल की डालते हैं और परख नली के किनारे से धीरे धीरे सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल डालते हैं। तो जहाँ पे सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और कार्बोहाइड्रेट सोल्यूशन मिलेगा वहाँ पे बैंगनी रंग का छल्ला बनता है, जिसे वॉयलेट रिंग कहते हैं, और वो आसानी से पहचाना जा सकता है कि इस घोल में कार्बोहाइड्रेट है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और आपको इस रिएक्शन को अच्छे से याद करना है। इसके बाद है फास्फोराइलेटेड शुगर्स, या हिंदी में इसको कहते हैं फास्फोकृत शर्कराएं। शुगर्स में ये क्षमता होती है कि वो फास्फेट समूह से जुड़ सकती हैं। जब हम मेटाबॉलिज्म पढ़ेंगे तो हम मेटाबॉलिज्म में ये सभी स्ट्रक्चर्स बनाएंगे, glucose, glucose six phosphate, glucose one six diphosphate, fructose six phosphate, fructose one six diphosphate. तो ये ग्लूकोज की स्ट्रक्चर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नंबर पे फॉस्फेट जुड़ा हुआ है, तो इसको क्या कह सकते हैं हम, ग्लूकोज वन फॉस्फेट। इसका दूसरा नाम है कोरिएस्टर। इसी तरह से ये आप देख सकते हैं ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट की स्ट्रक्चर है, छः नंबर पे फॉस्फेट जुड़ा हुआ है ग्लूकोज की संरचना में। इसको, इसका दूसरा नाम है रॉबिन्सन एस्टर। तो शर्कराओं में उपापचयन में फास्फोकृत शर्कराएं विशेष भूमिकाएं निभाती हैं हमारे शरीर में। यहाँ शर्कराओं में ये क्षमता होती है कि वो फॉस्फेट से जुड़ सकती है और इन्हें कहते हैं फास्फोराइलेटेड शुगर्स। इसी तरह से एमिनो एसिड्स का जो एमिनो समूह है वो भी शुगर से जुड़ सकता है और वो शर्करा किसमें परिवर्तित हो जाती है, एमिनो शुगर्स में। ये आप स्ट्रक्चर्स देख सकते हैं, ग्लूकोज की स्ट्रक्चर है, इसको हम अगर ये आप देख सकते हैं ये क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज, लेकिन दो नंबर पे आपको दिखाई दे रहा है, दो नंबर पे क्या एमिनो ग्रुप जुड़ गया है, तो इसका दूसरा नाम क्या हो सकता है, टू एमिनो डी ग्लूकोज, या इसको क्या कहेंगे, ग्लूकोसामीन। इसी तरह से अगर हम यहाँ देखें ये गैलेक्टोज की स्ट्रक्चर है। अगर आप हम पीछे अगर आप सम अप करेंगे तो अगर नंबरिंग करें one two Three, four, five and six. तो आपको याद होगा कि गैलेक्टोज में तीन और चार पे चेंज होता है ओ एच ऊपर चला जाएगा एच नीचे आ जाएगा। यहाँ पे क्या है, दो नंबर पे यहाँ पे जो ओ एच था अल्फा डी ग्लूकोज में वो हट गया, उसके जगह पे क्या लग गया है, एमिनो समूह एन एच टू। तो हम इसको क्या कह सकते हैं, two amino D glu galactose, two amino D galactose, या दूसरा नाम इसका क्या होगा, गैलेक्टोसामीन। तो इस तरह से शर्कराओं में ये योग्यता होती है कि वो फास्फेट समूह से भी जुड़ सकती है, तो उन्हें फास्फोराइलेटेड शुगर्स कहेंगे। और जो लास्ट वन प्रॉपर्टी है शुगर्स की वो है एमिनो शुगर्स। शर्कराओं में ये क्षमता होती है कि वहाँ पे एमिनो समूह जुड़ सकता है और वो एमिनो शुगर्स में परिवर्तित हो सकती हैं। तो अगर हम इनको सम अप करें ये सभी अभिक्रियाओं को, इन पे अलग से आ, हर एक रिएक्शन पे, ये जो नौ रिएक्शन है, हर एक रिएक्शन पे शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है, चाहे वो आइडो कंपाउंड या आइडो यौगिक बनाने की क्षमता हो, या एस्टर बनाने की क्षमता हो, या ओसाजोन फॉर्मेशन, ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिएक्शन है, या शर्कराओं का अंत परिवर्तन हो तो Labree de Bruyn van Engen reaction, ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। हर हर अभिक्रिया पर अलग से शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है। शर्कराओं के अपचयन से शर्करा अल्कोहल बनेगी, ऑक्सीकरण से शर्करा अम्ल बनेंगे, शर्कराओं पे अम्ल का प्रभाव होगा तो फरफ्यूरल्स बनेंगे, डी ग्लूकोज हाइड्रोक्सीमिथाइल फरफ्यूरल में और डी राइबोज फरफ्यूरल में। ये इसमें ये प्रश्न भी आ सकता है कि मॉलिश टेस्ट को विस्तार से समझाइए। फास्फोराइलेटेड शुगर्स पे प्रश्न आ सकता है, एमिनो शुगर्स पे प्रश्न आ सकता है। तो ये नौ की नौ प्रॉपर्टीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको अच्छे से याद करनी है। और हो सकता है कि आपको फुल क्वेश्चन आ जाए कि शर्कराओं की महत्वपूर्ण जैव रासायनिक विशेषताओं को विस्तार से लिखिए। ये सीधा लिखा आ सकता है कि important biochemical properties of carbohydrate लिखिए। ये लिखा आ सकता है कि important biochemical properties of monosaccharides लिखिए। ये सीधा लिखा आ सकता है कि important biochemical properties of sugars लिखिए। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है और आपको अच्छे से याद करनी है और बहुत इजी है, तो आप आसानी से इसे समझ सकते हैं। Thank you.